आज मैं आपके साथ में जो रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ उसका नाम है चना चार्ट रेसिपी तो आएए चली देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं इसे बनाने के लिए मैं दिया है दो कब बॉइल चना, दो टामाटार बारी कटा हुए, एक प्यास बारी कटा हुआ, एक निबुका रस, एक चमच, हरी मिर्च और धनिया गार्निशिंग के लिए चना चार्ट रेसिपी के लिए special एक मसाला में बना रही हूँ, जिसमें मैंने बन टी स्पून, रड चिली पाडर लिया है, आफ टी स्पून, चाट मसाला, ब्लाक सॉल्ट, आफ टी स्पून, जीरा पॉडर, रोस्टेट जीरा पॉडर, आफ टी स्पून अभी इन सबको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे चना चार ट्रेसिबी के लिए ये मसाला बहुत ही इंपॉर्टेंट है इससे बहुत अच्छा स्वाध आता है चना चार ट्रेसिबी बनाने के लिए मैंने कड़ेक अच्छे से गरम कर लिया है इसमें वन टेबल स्पूर में ओल डाल रही हूँ वन टेबल स्पूर अईल काफी है तेल अच्छे से गरम हो गया है उसमें अब हम ओलियंट डालेंगे अच्छे से मिक्स करनेंगे हमें प्यास को हलका ही ब्राउन करना है ज्यादा ब्राउन नहीं करना है हलका ही फ्राइ करना है प्यास सक अच्च्छा पंदूर हो जाये हूँ थोड़ा सा उतनी हमें इससे फ्राइ करना है जैसे एक प्यास होड़ा सा रंग चेंज करने लगो हमें उसमें तुरंत टi्माटर नहीं है मैं दो बारी कटें हुए टमाटो डो टिमाटा नरी कॉट लिकार लेंगे तमाटर को हम थोड़ा पका लेंगे, तमाटर हो गए है थोड़े से, अब यहां इसमें 1 पूर्ट इस्पून हल्दी डानेंगे, हमने बनाया हुआ मसाला डानेंगे इसमें, लिक्स कर लेंगे अच्छे से, हम उपसे पोड़ा को साधा नमक डानेंगे, अब अपने सौध रूशाओं तो अब ालें, क्यों हमने बनाया नमक भी डाना था इसमें, इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, इसमें अब हम 2 cup कालाजना अड़ कर देंगे, अच्छे से, से मिक्स कर लेंगे, अब इसमें हम नीबू का राज डारेंगे, मैंने एक नीबू का फूरा राज लिटा रहा है, बोड़ा गई है इसमें अब में टोटल 4 टीस्पूल नीबू का राज है, बहुत ही स्वादिश लगता है, अच्छे से मिक्स करिए, रामिया रामिये उपर से, चना मसला रेड़ी है, आईए अब इसे बाउल में निकाल ले हम, चना मसला रेड़ी है, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा, कमेंट चेक्शन में दिखे जरूर बताएं, वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज़्यादा हैं, इसी तरह मुझे और मेरे चनल को सपोर्ट कते रहें, मिलते हैं और एक इंटरस्टिंग वीडियो के साथ, तब सक के लिए, इट हल्दी, स्टे हल्दी, भाबाई!